वेलकम बॉइस और गल्स आज मंडे है और आज हम लोग सॉलूशन बाक्स में बात करने वाले हैं जोग्रफी बुक्स के बारे में कई बार क्या होता है कि जोग्रफी का सुरुवात कैसे करना है कौन कौन से NCRT बुक्स पढ़ने है या फिर कौन कौन से SP Slice बुक्स है जनको आपको जेग्रफी के लिए रिफर करना है तो जो नए इस्टोएंट्स होते हैं वो लोग काफी कन्फ्यूज हो जाते हैं तो कोई भी किसी SPACIALISE BOOK कौन से लेना है कई बार सारा confusion हो जाता है उनको तो इस confusion को दूर करने के लिए ये वीडियो मैंने बनाया है और साथ ही साथ इसको इस वीडियो को बनाने के लिए comment section में धनुत साहू ने कहा था कि जो मेरा recent वीडियो था जिसमें मैंने बताया था history books आपको कौन कौन से history की books आपको पढ़ने है NCRT और specialized book तो वह मैंने बताया था तो आगे बढ़ते हैं देखते हैं और कौन कौन से NCRT books आपको पढ़ने चीए जोग्रफी के लिए तो NCRT में सबसे पहले आपको 6th class में पढ़ना है the earth our habitat तो प्रित्वी हमारा आवास करके एक किताब है 6th class में तो वह आपको पढ़ना है 7th class में आपको environment पढ़ना है our environment हमारा पर्यावरान जिसमें geography ना हो करके पर्यावरान के सारे topics हैं तो आपको ये भी पढ़ना है इससे आपका environment तो complete होगा है साथ में geography के लिए जो concept आपको चाहिए तो वह भी काफी built हो जाएगा उसके बाद 8th class में आपको पढ़ना है resource and development संसाधन एवां विकास करके book है जो कि geography के लिए है तो उसको आपको पढ़ना है उसके बाद सीधा आपको 11th class में fundamental of physical geography आपको पढ़ना है बहुत इक भूगुल के मूल सिधान तो जितने भी मैं ncrt बता रहा हूं यह new ncrt है ठीक है old ncrt नहीं है और उसके बाद आपको 11th class में एक और book पढ़ना है इंडिया physical environment तो fundamental of physical geography में आप पढ़ेंगे जो कि earth के layers है ठीक है जैसे कि crust है और जितने भी one होते हैं ठीक है कितने type के पूरे world में one होते हैं फिर भूमी का प्रकार क्या है फिर भूकम कैसे आते हैं कहां कहां आते हैं तो यह सारे आपको पढ़ने को मिलेगा 11th के geography में 11th के concept आप सीखेंगे ठीक है अर्थ भूकम कितने type का होता है कहां कहां पर पाया जाता है तो इंडिया में वो चीज किस तरीके से apply हुआ है यानि कि one के जो प्रकार है जैसे कि ऊच्छ निकटी बंदिय वन भारत में कहां पाया जाते हैं तो आपको यहां पढ़ने को मिलेगा य यह वाले बुक में पढ़ने को मिलेगा कि किस टाइब का जो mountain है वो इंडिया में पाया जाता है तो यह आपको पढ़ने को मिलेगा इस बुक में उसको पढ़ने को मिलेगा फंडामेंटल ऑफ हुमन जोगरफी यह बुक आपको पढ़ने को मिलेगा हुमन जोगरफी हुमन से रिलेटेट कि मानों का मतलब जन्दर्म नित्युलिया जन्दक्यादर यह सब सारा चीजे कहां रहते हैं मानों बस्तियां यह सब चीजे आपको यहां पर पढ़ने को मिलेगा 12 क्लास के इस बुक में फंडामेंटल अब जोग्रफी में उसको बाज तूसरा बुक 12 क्लास में इंडिया पेपल एंड एकॉनमी भारत लोग अर्थवास्ता तो इसमें एक्नॉमिक्स भी थोड़ा सा डिरेक्ली रिलेटेट हो जाता है भारत में और वहां के लोग और उनकी अर्थवास्ता के बारे सर्टेम आप पूरा पढ़ेंगे जितना भी बेशिक पढ़ेंगे यह सारा बैसीख है ठीक है क्या है पूरी जोग्राफी का बीशिक है जब आप इससे पर अब कम्प्रीट कर लेंगे तो इसमें काफी चाहिज-अप बैसिक सीख जाएंगा और आपको तो मालूम हैं कि मैं अभी next slide में आपको बता रहा हूँ तो सबसे अच्छा जो बुक मुझे लगा है climate के लिए climate वाले topic के लिए वो सबसे अच्छा है यह GC लिया हूँ ठीक है तो उस बुक मलब यह writer है उनके तो अभी देखिएगा यहाँ जो जो आपको points में मिलेंगे 123 यह writer के नाम है तो यह writer है ठीक है तो यह writer है नाम यह है certificate physical and human geography यह है ठीक है तो इनका english English version is a book, और Hindi, पहले English, इंग्लीस में आदा था, Hindi में नहीं आदा था, अभी ये book Hindi में भी आता है, तो ये हिंदी में उस book का नाम है, तो ये book का अफिया अच्छा है, और उसके बाद है माजिद हुसेन आप पड़ सकते हैं, जोग्राफी जोग्राफी और कॉम्प्रेहेंसिव स्टेडी ये बुक आप पड़ सकते हैं अब इसका हिंदी बुक हिंदी बर्जन जो है भुगो लेक समगर अध्यन तो ये ये दोनों में से आप कोई भी एक बुक रख लीजेगा और ये आप रख लीजेगा ठीक है ये जोग्राफी का जो जितने भी बुक थे वह मैंने आपको बता दिया है तो जितने भी बुक मैंने बता दिया है आपको उनके लिंक जो आपको डिस्क्रिप्सिन में मिल जाएंगे और आगे जो भी वीडियो आने वाले हैं वीडियो रिलेटेद अपडेट्स आप मुझे ट्विटर फेस्बुक और इन सब जगह पर फॉलो करके आप लेटेस्ट डीटेल्स या फिर लेटेस्ट अप्डेट्स जो हैं जान सकते हैं साथ इसाथ डीसी क्लास में भी डीसी क् पर क्लिक करें और जो भी डाउट्स हैं पैरीज हैं तुझाव हैं और सभी कोश्चन के आंसर हैं उन सभी का जवाब कमेंट सेक्शन में दें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इस वीडियो को सेयर करें और फॉलो करें हमारे फेस्बुक और ट्विटर में क्यूंकि च